स्टूडेंट, पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के बारे में। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फीडबैक इनहिबिशन को। फीडबैक इनहिबिशन को डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक थोड़ी सी एक इंफॉर्मेशन दे देता हूँ कि जब मैंने आपको कॉम्पिटिटिव और नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर में फ़र्क बताया था तो उस वक्त एक पॉइंट मैंने मिस कर दिया था कि जो कॉम्पिटिटिव, याद रखिएगा जो कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर होते हैं वो एंजाइम के साथ कोवलेंट बॉन्डिंग नहीं बनाते। जैसे बात है कोवलेंट बॉन्डिंग नहीं बनाते तो वो जो है या जो नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर जो रिवर्सिबल होते हैं, जो रिवर्सिबल होते हैं वो भी जो है वो क्या करते हैं, वो भी जो है वो कोवलेंट बॉन्ड नहीं बनाते। जब कोवलेंट बॉन्ड नहीं बनाते तो वो आराम से वहाँ से क्या होते हैं, एंजाइम के से जो है वो डिटेच हो जाते हैं, मतलब हट जाते हैं। लेकिन जो इरिवर्सिबल नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर होते हैं वो किस किस्म की बॉन्डिंग करते हैं, वो कोवेलेंट बॉन्ड बना लेते हैं। और आपको पता है जब कोवेलेंट बॉन्ड बना लेते हैं तो वो एंजाइम से फिर हटते नहीं हैं, जिसकी वजह से वो एंजाइम को हमेशा के लिए क्या कर देते हैं, डीनेचर कर देते हैं या इनएक्टिव कर देते हैं। तो चलें, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फीडबैक इनहिबिशन। आज हमने क्या डिस्कस करना है, आज हमने डिस्कस करना है फीडबैक इनहिबिशन को हमने डिस्कस करना है। तो चलें देखते हैं आपकी बुक में जो है वो क्या पॉइंट दिए हैं फीडबैक इनहिबिशन के। तो आपकी बुक कह रही है the activity of almost every enzyme in a cell can be regulated by its product। यानी कहता है जितने भी एंजाइम हमारे सेल के अंदर होते हैं उनकी एक्टिविटी को रेगुलेट, एक्टिविटी को रेगुलेट जो रखते हैं वो कौन रखता है, उसकी प्रोडक्ट। रेगुलेट का मतलब क्या होता है, उसको नॉर्मल रखना, यानी बहुत ज्यादा अगर एक्टिव है तो उसको जो है वो अपने नॉर्मल लिमिट पर लेकर आना। तो कहता है कि जितने भी एंजाइम होते हैं हमारी हमारे सेल में ज्यादातर जो एंजाइम होते हैं उनकी एक्टिविटी को कौन रेगुलेट करता है, उनकी प्रोडक्ट जो है वो रेगुलेट करती हैं। When the activity of enzyme is inhibited by its own product, अब देखें यहाँ क्या कह रहा है, when the activity of enzyme is inhibited by its own product, जब एक एंजाइम की एक्टिविटी उसकी अपनी ही प्रोडक्ट से इनहिबिट हो जाए, it is called feedback inhibition. इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फीडबैक इनहिबिशन। मिसाल के तौर पे हम यहाँ एक मिसाल लेते हैं कि सबस्ट्रेट है, मिसाल के तौर पे हंड्रेड सबस्ट्रेट है और इन सबस्ट्रेट से जो प्रोडक्ट चाहिए हमें वो कितनी चाहिए, एटी। इन सबस्ट्रेट से जो हमारी बॉडी को प्रोडक्ट चाहिए वो कितनी चाहिए, एटी प्रोडक्ट चाहिए। अब क्या होता है कि अब एंजाइम है, वो एंजाइम क्या कर रहा है, इस सबस्ट्रेट को जो है वो किसमें कन्वर्ट कर रहा है, प्रोडक्ट में। अब क्या होता है, और यह है एंजाइम। अब क्या होता है, 80 से जब भी प्रोडक्ट ज्यादा होगी, मतलब 80 से अगर एक भी प्रोडक्ट बढ़ती है, 81 प्रोडक्ट हो जाती है। 80 से प्रोडक्ट कितनी बन गई, 81। ये जो एक प्रोडक्ट भी ज्यादा बढ़ी वो जाकर किसके साथ, इस एंजाइम के साथ जो है जाकर एलोस्टेरिक साइट पर जाकर बाइंड हो जाएगी। मतलब अब ये एंजाइम को मजीद प्रोडक्ट बनाने नहीं देगा। मतलब आप देखें प्रोडक्ट ही ने एंजाइम की एक्टिविटी को क्या कर दिया? इनहिबिट कर दिया। जब प्रोडक्ट ही एंजाइम की एक्टिविटी को इनहिबिट कर देती है तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं फीडबैक inhibition. और आपको पता है कि फीडबैक inhibition जो है वो रिवर्सिबल कॉम्पिटेटिव inhibition की क्या है? एग्जाम्पल है। और ये हमारे लिए एक तरीके से फायदेमंद ही होता है। देखें ना एटी प्रोडक्ट बन गई। अब जब ये एटी प्रोडक्ट यूज हो जाएंगी, जब ये प्रोडक्ट यूज हो जाएंगी तो फिर क्या होगा? फिर ये प्रोडक्ट यहाँ से हट जाएगा, क्योंकि ये रिवर्सिबल है, ये यहाँ से हट जाएगा और फिर एंजाइम दोबारा अपनी एक्टिविटी क्या कर देगा? शुरू कर देगा। तो यहाँ पर हमने बात कर ली किसकी? फीडबैक inhibition की डेफिनेशन की। तो आपकी बुक जो फीडबैक inhibition को डिफाइन कर रही है वो कैसे डिफाइन कर रही है? आप इसकी सिंपली सिंपल डेफिनेशन ऐसे ले सकते हैं कि when the activity of enzyme is inhibited by its own product, it is called feedback inhibition. This is a type of reversible non-competitive inhibition. मैंने आपको बताया था कि जो फीडबैक inhibition है ये किसकी एग्जाम्पल है? ये रिवर्सिबल नॉन कॉम्पिटेटिव inhibition की क्या है? ये एग्जाम्पल है। This is an example of reversible non competitive inhibition. उसके बाद कहता है this phenomenon is a part of normal regulatory mechanism and usually happen during the regulation of metabolic pathway. अब कहता है ये हमारे सेल के अंदर नॉर्मली एक रेगुलर है, रेगुलर मतलब हमारी बॉडी के अंदर इस तरीके से ये फीडबैक inhibition होती रहती है। ये हमारी मेटाबॉलिक जो हमारी बॉडी के मेटाबॉलिक पाथवे होते हैं। अब देखो ये मेटाबॉलिक पाथवे क्या होते हैं? एक तो होता है मेटाबॉलिक रिएक्शन। अब मेटाबॉलिक रिएक्शन क्या है? मिसाल के तौर पे ये सबस्ट्रेट है, ये किसमें कन्वर्ट हो गया? ये प्रोडक्ट में। एक एंजाइम ने एक सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया, ये एक मेटाबॉलिक रिएक्शन है। लेकिन बाज़ दफा ऐसा होता है कि सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट एक सीरीज ऑफ रिएक्शन के बाद बनती है। सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट डायरेक्ट नहीं बनता, एक सीरीज ऑफ रिएक्शन होता है। आ, मिसाल के तौर पे ये एक सबस्ट्रेट है ए, ये सबस्ट्रेट ए इस एंजाइम के साथ अटैच होगी तो ये एंजाइम इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा? इसको प्रोडक्ट बी में कन्वर्ट करेगा। फिर ये प्रोडक्ट बी जो है वो जाकर किसके साथ अटैच होगी? एंजाइम टू के साथ, एंजाइम वन है, फिर ये एंजाइम टू के साथ अटैच होगी तो एंजाइम टू इसको बी को किसमें कन्वर्ट कर देगा? एंजाइम टू इसको कन्वर्ट कर देगा सी में। फिर ये सी जाकर अटैच होगी किसके अंदर? सी जो है अटैच हो जाएगी जो है वो किससे? एंजाइम थ्री के साथ। एंजाइम थ्री सी को जो है वो कन्वर्ट किसमें कर देगा? डी में। और मिसाल के तौर पे ई हमारी फाइनल प्रोडक्ट, और उसके बाद फिर हमें फाइनल प्रोडक्ट क्या मिलेगी? फिर एक एंजाइम डी, एंजाइम जो है फोर होगा वो डी को किसमें कन्वर्ट करेगा? ई में। और ई जो होगी क्या होगी? फाइनल प्रोडक्ट होगी। तो देखो मेटाबॉलिक पाथवे किसको कहते हैं? सीरीज ऑफ केमिकल रिएक्शन। यानी जब एक केमिक कोई भी पाथवे जिसके अंदर कोई प्रोडक्ट बनती है वो डायरेक्ट नहीं बनती, एक सीरीज ऑफ केमिकल रिएक्शन से पास होके बनती है, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं मेटाबॉलिक पाथवे। तो कहता है बहुत सारे हमारे जो मेटाबॉलिक पाथवे हैं उसमें क्या होती है? उसमें फीडबैक inhibition होती है। इसके बाद।
कि नॉर्मल है इस मेटाबॉलिक पाथवे है। For example the amino acid aspartate हमारे पास एक अमाइनो एसिड होता है जिसको हम क्या कहते हैं? Aspartate become the amino acid become amino acid threonine threonine जो है वो मतलब ये एस्पार्टेट जो है अमाइनो एसिड है, इसको जो threonine में कन्वर्ट होने के लिए threonine में कन्वर्ट होने के लिए क्या एक मेटाबॉलिक पाथवे से गुजरना पड़ता है। Threonine by sequence of five enzymatic reaction जाहिर बात है, पाँच एंजाइमेटिक रिएक्शन के बाद इसको किसमें कन्वर्ट होना है? threonine में। इसी वजह से तो हम इसको कह रहे हैं मेटाबॉलिक पाथवे। अब देखो फाइव केमिकल रिएक्शन किस तरह से हैं? देखो सबसे पहले ये एस्पार्टेट जो है वो एंजाइम वन के एक्टिव साइट के साथ अटैच होगा। एंजाइम वन इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा? ए में कन्वर्ट करेगा। फिर ए जो है वो किसके साथ ए किसके साथ अटैच होगा? एंजाइम टू के साथ। फिर एंजाइम टू क्या करेगा? इस ए को कन्वर्ट कर देगा किसके अंदर? बी में। फिर एंजाइम थ्री जो है वो क्या करेगा? इस बी को कन्वर्ट कर देगा सी में। फिर एंजाइम फोर क्या करेगा? इस सी को कन्वर्ट कर देगा किसमें? डी में। फिर एंजाइम एंजाइम जो फाइव होगा वो क्या करेगा? वो इस डी को कन्वर्ट कर देगा किसमें? threonine में। मतलब एक मेटाबॉलिक पाथवे पूरा का पूरा एक फाइव रिएक्शंस हैं, जिसके बाद ये किसमें कन्वर्ट हुआ है? ये कन्वर्ट हुआ है किसके अंदर? threonine के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो गया है। देखें one two three four five ये फाइव रिएक्शन है जिसके बाद ये कन्वर्ट हुआ है। कहता है when threonine end product of this pathway is present in excess अगर ये threonine जो है वो क्या है, ये एक्सेस में प्रोड्यूस हो जाता है, ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाता है it bind to an allosteric site of an enzyme first यानी ये पहले वाले एंजाइम के एलोस्टेरिक साइट से जाकर क्या हो जाएगा, बाइंड हो जाएगा। देखो ये जो सबस्ट्रेट बाइंड हुआ था, ये तो बाइंड हुआ था एक्टिव साइट पर, लेकिन ये जो प्रोडक्ट एंजाइम को इनहिबिट करने के लिए बाइंड हुआ है, ये किस जगह पर बाइंड हुआ है, ये बाइंड हुआ है एलोस्टेरिक साइट पर जाकर बाइंड हो जाएगा। When all the threonine is consumed, the consumed uh, in cellular events, the threonine molecule which is attached to the allosteric site is also removed. The pathway resume its activity once again. यानी ये जितने भी threonine अगर बने वो जब यूज हो जाएँगे तमाम, तो क्या होगा, ये यहाँ से फिर एलो एलोस्टेरिक साइट से जो है ये threonine क्या होगा, हट जाएगा। देखो जब ये पहले वाले एंजाइम के साथ जब threonine जाकर अटैच हो गया ना, इधर देखो इसने फीडबैक कैसे की, जब ये पहले वाले एंजाइम के एलोस्टेरिक साइट से अटैच हो गया, अब ये अब जो एस्पार्टेट इसके साथ अटैच नहीं होगा, जब एस्पार्टेट इसके साथ अटैच नहीं होगा तो प्रोडक्ट ए नहीं बनेगी, प्रोडक्ट ए नहीं बनेगी तो प्रोडक्ट बी भी नहीं बनेगी, बी नहीं बनेगी तो सी नहीं बनेगी, सी नहीं बनेगी तो डी नहीं बनेगी, और डी नहीं बनेगी तो threonine भी नहीं बनेगा। तो इसी को हम क्या कह रहे हैं, इसी को हम कह रहे हैं feedback inhibition.
तो चलें, मैंने आज आपको जो है वो चैप्टर नंबर थ्री का जो है हमने क्या देखा, फीडबैक इनहिबिशन देखा है। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो मैंने आपको किंगडम एनिमेलिया जो है वो एनिमल किंगडम का जो है वो चैप्टर स्टार्ट कराना है। इसके साथ साथ ही जो है हम रेड स्पॉट जो बुक है, अक्सर स्टूडेंट कहते हैं कि रेड स्पॉट की बुक के जो कुछ एमसीक्यूज होते हैं वो समझ में नहीं आते हैं, तो मैंने रेड स्पॉट की बुक के जो है वो एमसीक्यूज जो है वो आपको यहाँ पर एंजाइम से रिलेटेड जो एमसीक्यूज होंगे उनको क्या कराना है, सॉल्व कराना है। जो टॉपिक हम पढ़ेंगे, जो चैप्टर हम पढ़ेंगे, उसी से रिलेटेड फिर उसके जो है वो रेड स्पॉट के जो है वो आपके सिलेबस से रिलेटेड जो एमसीक्यूज होंगे उनको हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो सॉल्व करेंगे।